पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, एक बार फिर से भीतर की बात लेकर के आपके सामने हाजिर हैं और भीतर की बात में आज हम वो खबर लेकर के आए हैं जिस खबर ने कहीं ना कहीं पिछले 24 से 48 घंटों में हंगामा मचा के रख दिया है। आपको बता दें कि एक तरफ जहां नीतीश कुमार, लालू प्रसाद और भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ और जितने भी दल Bihar से हैं 2025 का विधानसभा चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो अपनी तैयारियों में जुटे हुए हैं, लेकिन अचानक से उनकी तैयारियों पर एक ब्रेक, एक हर्डल सामने आकर के खड़ा हो गया और इस हर्डल का नाम है प्रशांत किशोर। प्रशांत किशोर ने जिस तरह से अपनी स्ट्रेटजी बनाई है और जिस तरह से वो आगे बढ़ रहे हैं, उससे लग रहा है कि उन्हें पता है कि क्या-क्या हो रहा है जनता दल यूनाइटेड के भीतर, राष्ट्रीय जनता दल के भीतर, कांग्रेस के भीतर, भाजपा के भीतर और अन्य छोटे-छोटे जो दल हैं उनके भीतर। यानी कि प्रशांत किशोर ने अपनी पार्टी बनाने के साथ और उससे पहले जो स्ट्रेटजी बनाई है वो साफ-साफ नज़र आ रही है। Bihar के सियासी संग्राम में प्रशांत किशोर की एंट्री हो चुकी है और उनके राजनीतिक कौशल को सभी जानते हैं। सभी जानते हैं कि स्ट्रेटजी बनाने में प्रशांत किशोर कितने माहिर हैं और किस तरह से वो स्ट्रेटजी बनाते हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने नीतीश कुमार और लालू प्रसाद को दोनों को फूका हुआ कारतूस बता करके ये बात स्पष्ट कर दी है कि अब मैदान में उतरने से पहले उन्होंने अपना प्रतिद्वंदी भी खुद तय कर लिया है। इन सभी बातों को लेकर के जहां एक तरह से सीधी तौर पे आरोप लग रहा है कि प्रशांत किशोर के पास अपनी ज़मीन नहीं है, आयातित नेताओं के दम पर वो चुनाव लड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा लालू और नीतीश दोनों खेमे से कहा जा रहा है। लेकिन जनसुराज के नायक प्रशांत किशोर ने 35 वर्षों के शासनकाल को जिस तरह से टारगेट किया है और उनके निशाने पर नीतीश कुमार और लालू प्रसाद हैं, वो साफ बता रहा है कि प्रशांत किशोर ने स्ट्रेटजी क्या बनाई है। उनके निशाने पर लालू और नीतीश का होना इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि प्रशांत किशोर का पहला टारगेट तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार ही हैं। दूसरा और जो टारगेट उन्होंने सेट करने की कोशिश की है वो अब बाकी के दल हैं। हालांकि भारतीय जनता पार्टी पर अभी तक उनका कोई भी प्रहार सीधे तौर पे नहीं हुआ है। इन सारी बातों को लेकर के प्रशांत किशोर जो ये सब कुछ कर रहे हैं, उसके पीछे की स्ट्रेटजी क्या है और उसके पीछे कौन ऐसा सेनापति है जो प्रशांत किशोर को दोनों ही खेमे के हर बात से अवगत कराता है और अच्छी तरह से जानता है। आप जानते हैं कि जब किसी दल का सेनापति आपके कब्जे में हो जाए तो वो सारी स्ट्रेटजी जानता है और इसी तरह की बात अब प्रशांत किशोर ने तय कर ली है। प्रशांत किशोर के खेमे में एक तरफ ये कहा जा रहा है कि आयातित नेता है, विभिन्न दलों से जाने वाले नेता प्रशांत किशोर के मेन टीम के हिस्सा हैं, तो वहीं दूसरी तरफ यही मेन टीम के हिस्सा के जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी हो, जदयू हो या आरजेडी हो, इन सभी के स्ट्रेटजी का एक एक बात प्रशांत किशोर को बताते हैं और जिस पर आगे की रणनीति बनाई जाती है। राजद या फिर जदयू के हाथों में जिस तरह की शासन व्यवस्था 35 सालों में रही है, उसको लेकर के प्रशांत किशोर पूरी तरह से टारगेट कर रहे हैं। अब ऐसे में हम आपको बता रहे हैं कि कई ऐसे जो उनके सामने सिपहसालार हैं जो लगातार जिस तरह की बातें कर रहे हैं और जिस तरह की स्ट्रेटजी बना रहे हैं, ऐसे चेहरे हैं जिसको लेकर के हम आपको बताएं तो आपको भी अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह से ये सब कुछ चल रहा है। सबसे पहले हम आपको नाम बताते हैं संतोष महतो का। संतोष महतो छपरा से आते हैं और संतोष संतोष महतो एक बहुत पुराने नेता हैं, कभी ईबीसी मोर्चा के अध्यक्ष रहे हैं प्रदेश के, वो जनता दल यूनाइटेड में। उसके बाद उनकी दोस्ती या फिर कहा जाए कि आरसीपी सिंह के साथ वो भाजपा भी ज्वाइन किए, इसलिए जदयू की रणनीति को वो अच्छी तरह से जानते हैं और उन्होंने जिस तरह का प्लान बनाया है और प्रशांत किशोर ने जिस तरह से अति पिछड़ा समाज को लेकर के अपनी स्ट्रेटजी बनाई है, उसमें सबसे ज़्यादा फिट आपको नज़र आते हैं जो संतोष महतो हैं। संतोष महतो आप देखिएगा कि अक्सर प्रशांत किशोर के इर्द गिर्द ही रहते हैं, चाहे वो रैली हो, किसी तरह का कार्यक्रम हो या सब कुछ हो, प्रशांत किशोर का भी भरोसा संतोष महतो पर बहुत है। संतोष महतो ने एक लंबी राजनीतिक पारी खेली है। हालांकि संतोष महतो के बारे में कहा जाता है कि उनको कई बार टिकट देने के हाथ दिया हुआ टिकट भी उनके हाथ से छिटक गया है, क्योंकि वो जिस तरह की राजनीति होनी चाहिए उस तरह की राजनीति यानी छल प्रपंच वाली राजनीति नहीं करते हैं। यही कारण है कि वो अभी प्रशांत किशोर के सबसे ज़्यादा करीबियों में से एक हैं। रामबली चंद्रवंशी को आप कौन नहीं जानता, प्रोफेसर रहे हैं और अभी-अभी उनकी सदस्यता राष्ट्रीय जनता दल में थे समाप्त हुई है। एमएलसी रहते हुए उन पर कई आरोप लगाए गए थे और वही सुनील सिंह जो आज वो भी एमएलसी के पद से हटाए जा चुके हैं, उन, उनके इशारे पर ही, उनके आदेश पर ही रामबली चंद्रवंशी की सदस्यता समाप्त की गई थी। कई विवाद हुए थे, लेकिन आज रामबली चंद्रवंशी एक और ऐसे नेता हैं जो कहीं ना कहीं ईबीसी समाज से आते हैं और ये भी जो नज़र आते हैं प्रशांत किशोर के इर्द गिर्द ही। इसके अलावे जिस बात की सबसे अधिक चर्चा होती है, जिसको लेकर के राष्ट्रीय जनता दल सबसे ज़्यादा बेचैन है, उनमें से एक नाम है अल्पसंख्यक समाज से आने वाले मुनाजिर हसन का। मुनाजिर हसन प्रशांत किशोर की पार्टी में एक ऐसे चेहरा है जिन्होंने मुस्लिम समाज को एकजुट करने के को लेकर के और कई सभाएं करके राष्ट्रीय जनता दल के साथ साथ जनता दल यूनाइटेड की नींद उड़ा दी है।
मुनाजिर हसन पहली रैली के बाद ही राष्ट्रीय जनता दल के निशाने पर थे। उन्होंने मुंगेर विधानसभा में उन्नीस सौ पंचानवे में विधायक बने थे और 2009 तक विधायक रहे थे। राजद सुप्रीमो के समय युवा खेल और नीतीश कुमार के कार्यकाल में भवन निर्माण मंत्री भी रह चुके हैं। 2014 में जदयू के टिकट पर बेगूसराय लोकसभा का सीट भी जीत चुके हैं और 2023 में जदयू के सारे पदों से उन्होंने इस्तीफा देकर के जन सुराज ज्वाइन किया है। इसके बीच में आपने देखा होगा कि कुछ समय तक आरएलएम में भी थे, लेकिन वहाँ लंबी रेस नहीं देख करके वो वहाँ से बाहर हो गए। अब मुनाजिर हसन मुस्लिम समाज को एकजुट कर रहे हैं। उन्होंने इस क्षेत्र में बड़ा ही ज़बरदस्त तैयारी किया है। बात अगर देवेंद्र प्रसाद यादव की करें तो राजनीतिक रूप से ये भी काफ़ी सक्रिय रहते, अपनी पार्टी बनाई थी और हाल ही में अपनी पार्टी को उन्होंने विलय करा दिया था राष्ट्रीय जनता दल में। उन्नीस सौ सतहत्तर के से ही वो विधायक बने और देवेंद्र प्रसाद यादव पहली बार सांसद के रूप में झंझारपुर लोकसभा सीट से उन्नीस सौ नवासी में एकीकृत जनता दल के सांसद बने थे। इसके बाद पाँच वर्ष तक वर्ष तक उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे और छियानवे के एकीकृत जनता दल, उन्नीस सौ निन्यानवे में जनता दल यूनाइटेड, 2004 में आरजेडी के टिकट पर झंझारपुर से सांसद बनने का सौभाग्य प्राप्त किया और उन्नीस सौ छियानवे में केंद्रीय मंत्री भी बनाए गए थे। लेकिन लालू प्रसाद यादव से नाराजगी और उनके काम करने के तरीके से उन्हें नाराजगी हुई थी, जिसके कारण उन्हें ड्रॉप कर दिया गया था। समाजवादी विचारधारा धारा के नेता देवेंद्र प्रसाद यादव अपनी पार्टी डेमोक्रेटिक जनता दल बना करके उन्होंने राजनीति शुरुआत की थी। आरजेडी में विलय करने के बाद उन्हें जब मौका नहीं मिला तो उन्होंने जनसुराज का हाथ दामन थाम लिया और आज वो जनसुराज में हैं। इन सब के साथ साथ नीतीश कुमार के सबसे करीबी रहे और कभी नीतीश कुमार के सलाहकार और सेनापतियों में से एक पवन वर्मा किसी पहचान के मुहताज नहीं है। राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बहुत करीबी रहे हैं। एक अधिकारी के रूप में नीतीश कुमार ने उनके साथ काम करने के कारण उन्हें अपने खेमे का हिस्सा बनाया था और राजनीति में लेकर के आए थे। राजनीति तो वे अपनी शैक्षणिक समर्थता के बल पर करते हैं और राज्यसभा के सदस्य भी रहे हैं। पार्टी का राष्ट्रीय महासचिव और राष्ट्रीय प्रवक्ता उन्हें नीतीश कुमार नहीं बनाया था, तब नीतीश कुमार के सलाहकार के रूप में उन्होंने बड़ी भूमिका निभाई थी। जिस तरह से आप देख रहे होंगे कि आजकल कई नेता उनके इर्द गिर्द भ्रमण करते हैं। केसी त्यागी भी उसी श्रेणी में आते थे और आरसीपी सिंह भी उसी कैटेगरी में आया करते थे। लेकिन अचानक से नीतीश कुमार की नीतियों से नाराज होकर के 2020 में उन्होंने जनता दल यूनाइटेड छोड़ दिया था। नीतीश कुमार के बार बार इधर से उधर होने को लेकर के उन्होंने कहीं ना कहीं एक बड़ी स्ट्रेटजी बनाई थी। पवन वर्मा नीतीश कुमार का भाजपा और आरएसएस के सामने सरेंडर करना कभी भी अच्छा नहीं लगा है। वे जदयू से अपना नाता तोड़ लिए हैं। वहां से वो ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ज्वाइन किए थे, लेकिन वहां वो नहीं रह पाए। आपको याद होगा कि प्रशांत किशोर का भी संपर्क वहां रहा है ममता बनर्जी की पार्टी से और ममता बनर्जी ने उन्हें राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी बनाया था, लेकिन वहां वो रास नहीं आया। प्रशांत किशोर के साथ वो अब आज के डेट में है और प्रशांत किशोर के सबसे करीबियों में से एक माने जाते हैं। उनके स्ट्रेटजी बनाने वाले लोगों में और उनके सेनापति के रूप में इनकी अच्छी पहचान है।
प्रशांत किशोर के लिए, वो जनता दल यूनाइटेड के भीतर और नीतीश कुमार की नीतियों को अच्छी तरह से जानते भी हैं और उसे एक्सक्यूट भी करते हैं। ऐसे तो प्रशांत किशोर भी नीतीश कुमार के साथ रह करके उनके लिए नीतियाँ 2015 से 2017-18 तक बना चुके हैं। इसी बीच आपको बता दें कि प्रशांत किशोर ने जिस तरह के लोगों को चुना है और जिस तरह के लोग उनके साथ जुड़े हुए हैं, वो साफ-साफ बता रहा है कि कहीं ना कहीं भीतरखाने में बहुत कुछ चल रहा है। भीतरखाने में क्या कुछ चल रहा है, इन सभी बातों को लेकर के एक बात तो साफ-साफ नजर आ रही है कि प्रशांत किशोर ने जिस तरह की स्ट्रेटजी बनाई है और जिस तरह भीतर ही भीतर वो अपनी प्लानिंग बना रहे हैं, उसमें नीतीश के सबसे करीबियों को उन्होंने सेनापति बनाया है, तो वहीं राष्ट्रीय जनता दल में भी बेहतर भूमिका निभाने वाले लोगों को उन्होंने अपने उस लिस्ट में शामिल किया है। टारगेट पर नीतीश कुमार तो है ही, लेकिन उससे भी ज़्यादा तेजस्वी यादव भी टारगेट पर है और छोटी-छोटी पार्टियों के साथ-साथ भारतीय जनता पार्टी की भी स्ट्रेटजी अंदर से क्या बन रही है, उन सारी बातों की जानकारी प्रशांत किशोर तक पहुंचती रहती है। अब देखना होगा कि प्रशांत किशोर के ये सिपह सालार क्या गुल खिलाते हैं 2025 के चुनाव में। उससे पहले प्रशांत किशोर ने ये घोषणा कर दिया है कि वो इस बार जो उपचुनाव है उसको भी लड़ेंगे। अब देखना होगा कि प्रशांत किशोर पहली उड़ान में किस तरह की स्ट्रेटजी बनाते हैं। पहली उड़ान सेमीफाइनल यदि वो उपचुनाव में अब बाजी मारते हैं, कहा तो ये भी जाता है कि उन्होंने रुपौली से शंकर सिंह को जिताने में भी बड़ी मदद की थी। अब देखना है कि प्रशांत किशोर की ये टीम क्या कुछ करती है, कैसे राष्ट्रीय जनता दल, जनता दल यूनाइटेड और अन्य दलों के साथ सीधे सीधे लड़ाई में अपने आप को स्थापित कर पाती है। जुड़े रहिए Bharatlive के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।